जगत के पालनहार श्री हरि विष्णु की प्रिय एकादशी सफला एकादशी व्रत कथा का श्रवण करते हैं। चलिए। युधिष्ठिर ने पूछा, स्वामी, पौष मास के कृष्ण पक्ष में जो एकादशी होती है उसका क्या नाम है, उसकी क्या विधि है, उसमें किस देवता की पूजा होती है, ये सब हमसे बतलाइए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, राजेंद्र, बड़ी बड़ी दक्षिणा वाले यज्ञों से भी मुझे उतना संतोष नहीं मिलता जितना एकादशी व्रत के अनुष्ठान से होता है। पौष मास के कृष्ण पक्ष में सफला नाम की एकादशी होती है। उस दिन विधि पूर्वक भगवान नारायण की पूजा करनी चाहिए। जैसे नागों में शेषनाग, पक्षियों में गरुड़ और देवताओं में श्री हरि विष्णु श्रेष्ठ हैं, उसी प्रकार संपूर्ण व्रतों में एकादशी तिथि भी श्रेष्ठ है। राजन, सफला एकादशी को नाम मंत्रों का उच्चारण करके नारियल के फल, सुपारी, बिजोरा तथा जमीरा नींबू, अनार, सुंदर आंवला, लौंग, बैर तथा विशेषता आम के फलों को और धूप दीप से श्री हरि विष्णु का पूजन करें। सफला एकादशी को विशेष रूप से दीपदान करने का विधान है। रात को वैष्णव पुरुषों के साथ जागरण करना चाहिए। जागरण करने वाले को जिस फल की प्राप्ति होती है वह हजारों वर्ष की तपस्या करने से भी प्राप्त नहीं होती। नृपश्रेष्ठ, अब सफला एकादशी की शुभ कारणी कथा सुनो। चंपावती नाम से विख्यात एक पुरी है जो कभी राजा महिषमत की राजधानी थी। राजश्री महिषमत के पांच पुत्र थे। उनमें जो श्रेष्ठ था वह सदा पाप कर्म में ही लीन रहता था, पर स्त्रीगामी वेश्या संगत था। उसने पिता के धन को पाप कर्म में ही खर्च किया था। वह सदा दुराचरण परायण, वैष्णव और देवताओं की निंदा किया करता था। अपने पुत्र को ऐसा पापचारी देखकर राजा महिष्मत ने राजकुमारों में उसका नाम लुब्धक रख दिया। फिर पिता और भाइयों ने मिलकर उसे राज्य से बाहर निकाल दिया। लुब्धक गहन वन में चला गया। वहीं रहकर उसने प्राय समूचे नगर का धन लूट लिया। एक दिन जब वह रात में चोरी करने के लिए नगर में आया तो सिपाहियों ने उसे पकड़ लिया, किंतु जब उसने अपने को राजा महिष्मती का पुत्र बताया तो सिपाहियों ने उसे छोड़ दिया। फिर वह वन में लौट आया और मांस तथा वृक्षों के फल खाकर जीवन निर्वाह करने लगा। उस दुष्ट का विश्राम स्थान पीपल वृक्ष के निकट था। वह पीपल का वृक्ष बहुत वर्ष पुराना था। उस वन में वह वृक्ष एक महान देवता माना जाता था। पाप बुद्धि लुब्धक वहीं निवास करता था। एक दिन किसी समुचित पुण्य के समा प्रभाव से उसके द्वारा एकादशी व्रत का पालन हो गया।
पौष मास में कृष्ण पक्ष की दशमी के दिन पापिष्ट लुभक ने वृक्षों के फल खाए और वस्त्रहीन होने के कारण रात भर जाड़े का कष्ट भोगा। उस समय ना तो उसे नींद आई और ना ही आराम मिला। वे निष्प्राण सा पड़ा रहा। सूर्योदय होते ही उसके होश नहीं था और सफला एकादशी के दिन ही लुभक बेहोश पड़ा रहा। दोपहर होने पर उसने चेतना प्राप्त हुई, फिर इधर उधर दृष्टि डालकर वह आसन पर बैठा रहा। लंगड़ते भांति लड़खड़ाता हुआ वन के भीतर गया। वह भूख से दुर्लभ और पीड़ित हो गया था। राजन, लुभक बहुत से फल लेकर जब तक विश्राम स्थल पर लौटा तब तक सूर्यदेव अस्त हो गए थे। तब उसने उस पीपल के वृक्ष के जड़ से बहुत से फल निवेदन करते हुए कहा, इन फलों से लक्ष्मीपति नारायण भगवान संतुष्ट हो। यो कहकर लुभक ने रात भर नींद नहीं ली। इस प्रकार अनायास ही उसने इस व्रत का पालन कर लिया। उस समय सहसा आकाशवाणी हुई, राजकुमार, तुम सफला एकादशी के प्रसाद से राज्य और पुत्र प्राप्त करोगे। बहुत अच्छा कहकर उसने यह वरदान स्वीकार किया। इसके बाद उसका रूप दिव्य हो गया। तब से उसकी बुद्धि भगवान विष्णु के भजन में लग गई। दिव्य आभूषणों से शोभित होकर उसने निष्कंटक राज्य प्राप्त किया और पंद्रह वर्ष तक वह उसका संचालन करता रहा। उसको मनोज्ञ नाम का पुत्र उत्पन्न हुआ। जब वह बड़ा हुआ तब लुभक ने तुरंत ही राज्य को ममता को छोड़कर उसे पुत्र को सौंप दिया और वह स्वयं भगवान श्री कृष्ण के समीप चला गया, जहाँ जाकर मनुष्य कभी शोक में नहीं पड़ता। राजन, इस प्रकार जो सफला एकादशी का उत्तम व्रत करता है वह इस लोक में सुख भोग कर मरने के पश्चात मोक्ष को प्राप्त करता है। संसार में वे मनुष्य धन्य हैं जो सफला एकादशी के व्रत में लगे रहते हैं, उन्हीं का जन्म सफल है। महाराज, इसकी महिमा को पढ़ने, सुनने तथा उसके अनुसार आचरण करने से मनुष्य राजसूय यज्ञ का फल प्राप्त कर लगता है। बोलो एकादशी महाराज की जय।